दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा गर्मी में हमारा जो फ़ोन होता है वो और ज़्यादा गर्म होने लगता है, वो चाहे गेम खेलते समय हो गया या फिर इंटरनेट चलाते समय। कई बार तो हम अपना फ़ोन जेब में रखे रहते हैं, रखे रखे इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है, ऐसा लगता है कि ब्लास्ट हो जाएगा। तो अगर आपके फ़ोन के साथ ऐसी सिचुएशन आ रही है, हद से ज़्यादा गर्म हो रहा है, तो इस वीडियो को ज़रूर आप देखना गाइस। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी परमानेंट सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ जिससे अगर आप अपने फ़ोन में कर लेते हो ना, आप अपने फ़ोन को पूरे दिन धूप में यूज़ करोगे फिर भी गर्म नहीं होगा। सच बता रहा हूँ, पूरा दिन गेम खेलोगे फिर भी गर्म नहीं होगा, पूरा दिन इंटरनेट चलाओगे फिर भी गर्म नहीं होगा। बहुत ही कमाल की ट्रिक लेके आया हूँ, तो इस वीडियो को जरूर एंड तक देखना। आपके पास चाहे महंगा डिवाइस हो, सस्ता हो या फिर कोई भी हो, सभी डिवाइस में आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हो। तो ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, चलिए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में कुछ बेसिक सेटिंग करने होंगे, उसके बाद दोस्तों मैं जो आपको लास्ट में बताऊंगा स्पेशल ट्रिक, उससे बस आप अपने फ़ोन में ऑन कर लिए ना, आपका फ़ोन दोस्तों कभी भी गर्म होने का नाम नहीं लेगा, हमेशा एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे रहने वाला है। तो आप सोच सकते हो लास्ट वाली ट्रिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ बेसिक सेटिंग्स बता देता हूँ जो लास्ट वाली ट्रिक को यूज़ करने से पहले आपको करनी है। उसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है एंड डेवलपर ऑप्शन दोस्तों हर किसी के फ़ोन में होता है। अगर नहीं पता आपको कैसे इसे ऑन करते हैं तो अबाउट फोन में जाके बिल्ड नंबर पे ना 7 टाइम टैप करोगे तो ये ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद दोस्तों ये जो एप्लीकेशन वाला सेक्शन है यहाँ पे आना है। यहाँ पे आपको दो बेसिक सेटिंग ऑन कर देनी है। ये जो don't keep activities होती है ना, इसे ऑन कर दो ताकि दोस्तों कोई भी एक्टिविटीज आपके फ़ोन में चलती ना रहे, क्योंकि ना कई बार बहुत सारी एक्टिविटी आपके फ़ोन में होती रहती है, तो ऐसे में आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है सिर्फ रखे रखे। तो ये चीज़ करना है। एंड यहाँ पे ये जो बैकग्राउंड होता है इसे आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस कर देना है ताकि बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन रन ना करे एंड आपका फोन जो है हीट ना हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले ये कुछ बेसिक सेटिंग आपको यहाँ पे आके इनेबल कर देनी है। उसके बाद दोस्तों आपको मैं बता देता हूँ क्या करना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो मेन चीज होती है वो होती है हमारे फोन की ब्राइटनेस। ब्राइटनेस ट्राई करो गाइस, ट्राई करो कि 50% से ऊपर ना करो, क्योंकि ब्राइटनेस ज़्यादा होगी तो पूरा का पूरा जो आपका स्क्रीन है, डिस्प्ले है, वो बहुत ज़्यादा गर्म होगा एंड ऐसे में आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा हीट होगा। तो ट्राई करो आप अपना जो डिस्प्ले का ब्राइटनेस है उसे 50% करके रखो एंड जब ज़रूरत ना हो तो दोस्तों इंटरनेट हो गया, वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, ये सब बंद करके रखो। ये दो कुछ बेसिक सेटिंग्स है जिसे मैं आपको बता रहा हूँ। अब बात करते हैं गाइस जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड स्पेशल ट्रिक की। तो उस स्पेशल ट्रिक के लिए दोस्तों आपको ये वाली ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। ये एक ऐसी ऐप है ना दोस्तों जो आपके फोन में कभी भी हीटिंग प्रॉब्लम को आने ही नहीं देगा। अब इसे कैसे यूज करना है आप यहाँ पे ध्यान से देख लीजिए। लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। इसे दोस्तों आपको सुनकर हैरानी होगी कि 100 मिलियन से ज्यादा लोग डाउनलोड कर रखे हैं। सभी लोग अपने फोन में इसे यूज करते हैं ताकि उनका फोन हीट ना हो।
क्योंकि आजकल जो महंगे डिवाइस आते हैं वो भी बहुत ज़्यादा हीट होते हैं, तो उन सब चीज़ों को मतलब कि कंट्रोल में करने के लिए इसी एप्लीकेशन का यूज़ किया जाता है। तो आप इसे ओपन करोगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको नीचे कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो उससे हमें मतलब नहीं है, हमें मतलब है CPU से। तो इसके ऊपर आओगे तो आपको यहाँ पे कुछ परमिशन अलाउ करना पड़ेगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम हमने इसे डाउनलोड किया है अपने फ़ोन में, तो यहाँ पे हम इसे अलाउ कर देते हैं। आप यहाँ पे देख लीजिए। उसके बाद ये ऑटोमेटिक आपके जो CPU होता है ना उसे पूरी तरह से स्कैन करेगा। स्कैन करने के बाद जितने भी ऐप हैं वो यहाँ पे आपके सामने आ जाएंगे। फिर नीचे आपको कूल डाउन का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल सा काम करो, इसके ऊपर क्लिक कर दो। इसके ऊपर क्लिक करते ही दोस्तों ये आपके फोन को पूरी तरह से कूल डाउन कर देता है। अब इंटरनेट चालू रहेगा तो एक आध ऐड वगैरह आपको शो हो जाएंगे, तो उसे आपको कट कर देना है। Then यहाँ पे हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे आप खुद देख लीजिए 89.7 डिग्री, मतलब कि कितना कम हो गया, 88 हो गया। मतलब कि ऐसे ही दोस्तों ना धीरे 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 आपका जो मतलब कि हीटिंग प्रॉब्लम है वो कम होता जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे रैम का भी ऑप्शन मिल जाता है, जहां से दोस्तों आप अपने फोन का जो रैम होता है, जो मतलब कि अगर बहुत ज़्यादा जंक हो जाता है ना तो बहुत स्लो हो जाता है आपका फ़ोन, तो उसे भी यहाँ से आप फिक्स कर सकते हो। तो यहाँ पे आप बूस्ट कर दो। बूस्ट करने के बाद दोस्तों आपका जो रैम होता है वो और ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों आपका जो डिवाइस है ना वो हीट होने की बजाय एकदम नॉर्मल चलने वाली है। तो इसे भी हम यहाँ से कट कर देते हैं। तो फाइनली ये बूस्टेड हो चुका है। तो अब यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। एंड गाइस यहाँ पे और भी काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमें दिया गया है junk files and phone booster, virus scan, application manager, battery saver. तो इन सब चीज़ों का भी अगर आपको ज़रूरत है तो आप यूज़ कर सकते हो। बहुत ही कमाल की है, मुझे पर्सनली ये बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि दोस्तों मेरे फ़ोन का जो हीटिंग प्रॉब्लम है ना यही एप्लीकेशन कंट्रोल करता है। तो आप भी एक बार ट्राई करो, ये स्पेशल ट्रिक 101% आपके फ़ोन में वर्क करेगी। इस गर्मी में आपका फ़ोन कभी भी गर्म ही नहीं होगा अगर ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में मौजूद होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you guys, bye and take care.